हेलो बच्चों, आपको नई Education Policy के बारे में बहुत उत्सुकता रहती है। आप कहते हो भैया बताओ, तो एक मुझे खबर मिली काफ़ी अच्छी, दैनिक जागरण अखबार है अभी का, दो दिन पहले का ही है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आने के बाद से ही स्कूलों के लिए नया पाठ्यक्रम तैयार करने का काम भी तेजी से चल रहा है। मतलब आपका सिलेबस नया बनाने का काम बहुत तेजी से चल रहा है। हालांकि अभी इसके तैयार होने में साल भर से ज़्यादा वक्त लगेगा, लेकिन इससे पहले ही इसके स्वरूप को लेकर तरह तरह की शंकाएं उठनी शुरू हो गई है। हमारे देश में एक बहुत सारा बड़ा तबका है जो हमेशा सरकार के काम की खिलाफत करता है। एनसीईआरटी ने इस बीच साफ किया है कि नया स्कूली पाठ्यक्रम बिल्कुल नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुरूप होगा। साथ ही यह भी कहा है कि यह निर्विवाद और भविष्य की जरूरतों पर फोकस करते हुए होगा। खास बात यह है कि स्कूलों के लिए तैयार हो रहे पाठ्यक्रम को नीति के अनुरूप रखने के लिए सरकार ने राष्ट्रीय स्तर पर एक संचालन समिति भी गठित कर रखी है, जिसका प्रमुख पूर्व इसरो प्रमुख और देश के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर के कस्तूरीरंगन हैं उसके हेड। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी कस्तूरीरंगन की अगुवाई में तैयार की गई थी, जो अब तक विवादों से लगभग दूर रही है। सरकार की सोच स्कूलों के लिए तैयार हो रहे पाठ्यक्रम को भी नीति की तरह विवादों से दूर रखने की है। मतलब सरकार चाहती है कोई भी इसमें डिस्प्यूट ना हो। तो राष्ट्रीय शिक्षक शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी से जुड़े वरिष्ठ अधिकारियों के मुताबिक स्कूली पाठ्यक्रम तैयार करने में जुटी विशेषज्ञों की टीम को सुझाव दिया गया है कि वे स्कूल पाठ्यक्रम में उन्हीं विषय वस्तुओं को शामिल करें जो शोध परक होने के साथ ही तथ्य परक हो, मतलब जिनका प्रूफ हो, ताकि इन्हें लेकर कोई डिस्प्यूट ना हो। हालांकि इस बीच स्कूली पाठ्यक्रम तैयार करने का शिक्षा मंत्रालय ने जो लक्ष्य रखा है उसमें इसकी रूपरेखा इसी साल के अंत तक यानी 2022 के भीतर तैयार हो जाएगी। यानी कि बहुत जल्दी आपका सिलेबस चेंज होने वाला है बच्चों, तैयार हो जाए उसके लिए। वहीं नया स्कूल पाठ्यक्रम भी अगले साल 2023 में बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये वीडियो दिखाने का उद्देश्य ये है कि आपके सिलेबस में बहुत ज़्यादा चेंज आने वाले हैं। सरकार बहुत तेज़ी से काम कर रही है इसके ऊपर। हालांकि कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन सरकार मुझे लगता है काफ़ी दृढ़ इच्छा शक्ति से काम कर रही है। और ये जो सिलेबस बनाया जा रहा है इसलिए बनाया जा रहा है ताकि आपको नौकरी मिलने में आसानी रहे। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो, इसको लाइक करिए और शेयर करिए और कमेंट करिए कि आपको कुछ जानना है क्या नई Education Policy और सिलेबस के बारे में। Thank you very much.